Hello friends, Punjabi fashion trend with Suman में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर design. इसे आप लेडीज़ cardigan में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में डाल सकते हैं। ये सभी में बहुत ही अच्छा लगता है। तो बात करते हैं इसके स्टिचेस की। इसके स्टिचेस फाइव के मल्टीपल से होंगे। यहाँ पर मैंने इसके 27 फंदे लिए हैं। 25 फंदे इसके 5 के मल्टीपल से हैं, प्लस टू फंदे एज स्टिच के हैं। तो आप इसी हिसाब से इसके फंदे ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन दबाना मत भूलें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए।
देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने इसके ट्वेंटी सिक्स फंदे लिए हैं। ट्वेंटी फाइव फंदे इसके फाइव के मल्टीपल से लिए हैं और एक फंदा इसका एक्स्ट्रा लिया है साइड में इसके design को इक्वल करने के लिए। तो देखिए कैसे करेंगे। ये इसकी फर्स्ट रो है और इसकी राइट साइड है। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा। ऐसे ही हम इसकी ये सारी रो कंप्लीट कर लेंगे, एक उल्टा और एक सीधा फंदा बुनते हुए, एक उल्टा, एक सीधा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। ये देखिए, ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। इसकी सेकंड रो है। देखिए, ये जो सीधा फंदा है उसे सीधा ही लेंगे, उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे। इस रो में भी जो जैसे फंदे दिखाई दे रहे हैं उनको वैसा ही बुनना है, यानी कि एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। ऐसे ही हम इसकी थर्ड और फोर्थ रो भी सेम ही बुनकर कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड, हमने इसकी फोर रो बुनकर निकाल ली है। अब हम इसकी फिफ्थ रो पे आ गए हैं। देखिए क्या करना है, ये एस स्टिच ऐसे ही उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे, एक उल्टा फंदा। अब यहाँ पर क्या करना है, ये एक सीधा फंदा है, एक उल्टा फंदा है, दोनों को उतारेंगे और ट्विस्ट करेंगे। ये उल्टा फंदा है, इसे उल्टा ही बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे। ये सीधा फंदा है, इसे सीधा ही बुनना है। आगे ये सीधा फंदा है, इसे सीधा ही बुन लेंगे। फिर से एक उल्टा एक सीधा फंदा, इनको उतारेंगे और सीधे फंदे को आगे लेकर आना है और ये फिर से सीधा फंदा है। देखिए यहाँ पर सेंटर में हमारे पास तीन सीधे फंदे हो गए हैं। धागा आगे, ये एक उल्टा फंदा, ये उल्टा है, इसे भी उल्टा ही बुनेंगे। फिर से एक सीधा एक उल्टा, इनको ट्विस्ट करेंगे और ये उल्टे फंदे को उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास तीन उल्टे फंदे हो गए हैं, ये तीन सीधे फंदे हैं। ऐसे ही हमने ये तीन तीन फंदों का पेयर बनाना है। यहाँ पर ये तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे के साथ। ये एक सीधा फंदा, ये सेंटर में सीधा है, इसे भी सीधा ही बुन लेंगे। आगे फिर से एक उल्टा एक सीधा है, इनको ट्विस्ट करेंगे और ये देखिए इसको भी सीधा ही बुन लेंगे। ये देखिए यहाँ पर फिर से हमारे पास तीन फंदे एक साथ पेयर में हो गए हैं। धागा आगे, एक, ये उल्टा, ये भी उल्टा, दो हो गए। ट्विस्ट करेंगे इनको और ये उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, ये एक फंदा सीधा बुनेंगे। आगे का भी सीधा फंदा है, इसे भी सीधा ही बुन लेंगे। फिर एक उल्टा और सीधा, इनको भी ट्विस्ट कर लेंगे। देखिए धागा आगे, एक उल्टा फंदा, ये भी उल्टा है, दो हो गए। फिर से इनको ट्विस्ट करेंगे। ऐसे ही एंड तक आपके पास जितने भी फंदे होंगे उनको ऐसे ही आपने ट्विस्ट करते हुए तीन तीन सीधे और उल्टे फंदों के आपने पेयर बना ले, लेने हैं। धागा आगे, ये दोनों उल्टे। ये देखिए हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। सिक्स्थ रो है इसकी रॉन्ग साइड। इसमें ये सीधा फंदा सीधा ही बुनेंगे, धागा आगे आगे ये तीन उल्टे हैं, इनको उल्टा बुन लेंगे। दो तीन, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, दो तीन, तीन फंदे उल्टे। ऐसे ही हम ये सारी रो कंप्लीट करेंगे। जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं उनको वैसा ही बुनेंगे, यानी कि तीन फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे। ये देखिए ये इसकी सेवन्थ रो है और इसकी राइट साइड है। ये देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर ये एक दो, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। उसके बाद हमारे पास ये तीन सीधे फंदे हैं। देखिए तीसरा फंदा ऐसे उठाएंगे और दो सीधे फंदे हैं इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे और इन धागा पीछे करेंगे और ये एक सीधा फंदा ऐसे बुन लेंगे। इसके बीच में ऐसे धागा घुमाते हुए सिलाई पर जाली डालेंगे और ये दूसरा फंदा भी सीधा बुन लेंगे। ये देखिए फिर से हमारे पास यहाँ पर तीन फंदे हो गए हैं। धागा आगे करेंगे और एक, दो और तीन उल्टे फंदे बनाएंगे। धागा पीछे करेंगे। देखिए फिर से हमारे पास तीन सीधे फंदे हैं। एक फंदा उठाएंगे और इसके दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा बुनेंगे और जाली डालेंगे यहाँ पर। फिर से ये दूसरा फंदा भी सीधा बुन लेंगे। धागा आगे करेंगे, एक, दो और तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे। फिर से तीन फंदे सीधे हैं, वैसे ही करेंगे, ऊपर से गिराएंगे, एक फंदा सीधा, जाली डालेंगे और दूसरा फंदा भी सीधा ही। ये फिर से हमारे पास तीन फंदे हो गए। धागा आगे, एक, दो, तीन उल्टे फंदे, धागा पीछे, तीन सीधे फंदे हैं, ऐसे दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। दो फंदे हैं, एक सीधा, जाली डालेंगे, ये दूसरा भी सीधा ही। धागा आगे करेंगे, लास्ट वाले दोनों फंदे उल्टे ही बुन लेंगे। ये देखिए हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। इसकी एट्थ रो है और रॉन्ग साइड है।
ये दो फंदे सीधे, धागा आगे, एक उल्टा फंदा, इसे उल्टा बुनेंगे। ये हमने जो जाली वाला फंदा डाला था यहाँ पर इसको ऐसे अंदर की साइड से ऐसे उल्टा बुन लेंगे। आगे वाला फंदा भी उल्टा ही बुनेंगे। ये तीन फंदे उल्टे हो गए, धागा पीछे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा आगे, एक उल्टा फंदा, ये जाली वाला, ये भी उल्टा, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। फिर से एक अंदर की साइड से उल्टा बुनेंगे, तीन उल्टे फंदे, तीन सीधे फंदे। ऐसे ही ये सारी रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इसकी नाइन्थ रो है और इसकी राइट साइड है। ये तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, ये सेंटर वाले जो हमारे फंदे हैं, ये एक, ये जाली वाला फंदा, इसे भी सीधा ही बुनेंगे, अगला फंदा भी सीधा ही बुनेंगे। तीन फंदे सीधे हो गए, धागा आगे, एक, दो, तीन उल्टे फंदे, तीन सीधे फंदे, फिर से तीन उल्टे और तीन सीधे। ये भी सारी रो ऐसे ही बुनेंगे, तीन उल्टे और तीन सीधे फंदों के साथ। ये रॉन्ग साइड है, इसमें भी वैसे ही बुनना है, जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं उनको सेम वैसा ही बुनेंगे, तीन उल्टे और तीन सीधे फंदे। सेवन्थ रो है राइट साइड, ये दो उल्टे फंदे, धागा पीछे, फिर से ये तीन सीधे फंदे हैं हमारे पास। ये एक सीधा फंदा वैसे ही करेंगे जैसे पहले किया था, उठाएंगे और ऐसे दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। एक सीधा फंदा बुनेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर से एक, दो और तीन उल्टे फंदे, धागा पीछे, फिर से एक फंदा सीधा, उठाएंगे और दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। एक सीधा फंदा जाली डालेंगे, ये दूसरा भी सीधा ही। ये तीन फंदे हो गए। फिर से ऐसे ही ये सारे फंदे बुनेंगे, तीन उल्टे फंदे, धागा पीछे, सीधा फंदा उठाएंगे, दो फंदों के ऊपर से गिरा देंगे, एक सीधा फंदा जाली डालेंगे, ये दूसरा फंदा भी सीधा ही बुनेंगे, तीन उल्टे, धागा पीछे, इसके ऊपर से गिरा देंगे, एक सीधा फंदा जाली डालेंगे, ये दूसरा भी, धागा आगे, दो उल्टे फंदे। ये इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई है। ट्वेल्थ रो है इसकी रॉन्ग साइड, दो उल्टे फं-, सीधे फंदे, धागा आगे। ये देखिए यहाँ पर ये एक उल्टा फंदा है, इसे उल्टा ही बुनेंगे। ये आगे हमारे पास ये जाली वाला फंदा है, पहले हमने इसे ऐसे बुना था, अब इसको हम ये देखिए यहाँ से ये अंदर की साइड से ऐसे, ये देखिए यहाँ से अंदर की साइड से ऐसे हम इसे उठाएंगे और इसे उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए यहाँ पर अब हमने जाली नहीं डालनी है, इसलिए ऐसे इसे बुनेंगे, यहाँ पर जाली नहीं बनेगी। दूसरा भी उल्टा ही बुनने, तीन फंदे हमारे पास उल्टे हो गए, धागा पीछे, तीन सीधे फंदे, धागा आगे, फिर से एक उल्टा, ये जाली वाला फंदा, इसे अंदर की साइड से ऐसे उठाएंगे और इसे उल्टा बुन लेंगे। ये भी उल्टा ही, धागा पीछे, तीन सीधे फंदे, धागा आगे, एक उल्टा फंदा, फिर से ये वाले फंदे को ऐसे अंदर की तरफ से उठाएंगे और इसे उल्टा बुन लेंगे। ये वाला धागा भी उल्टा ही बुनेंगे, तीन सीधे फंदे, एक उल्टा, ऐसे उल्टा ही बुनेंगे। ये देखिए twelfth row wrong side complete हो गई है। थर्टीन्थ रो है इसकी राइट साइड। इसमें क्या करना है आपने, देखिए ये हमारा जो है वो ऐसे ही उतार लेंगे फंदा, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। ये जैसे हमने इसे नीचे ये हमने एक सीधा और उल्टा फंदा बनाया था ट्विस्ट करके, वैसे ही हम इसे फिर से करेंगे, धागा पीछे करेंगे। ये उल्टा फंदा है, ये उल्टा हमने एक बुन लिया। अब यहाँ पर सीधा फंदा लाएंगे, ये उल्टा फंदा है, इसे ऐसे ट्विस्ट करेंगे और सीधे फंदे को आगे लेकर आएंगे और इसको सीधे फंदे को सीधा ही बुनेंगे।
इसमें आपने कोई चेंजेस नहीं करनी है, जो सीधा फंदा है उसे सीधा बुनना है और जो उल्टा फंदा है उसे उल्टा बुनना है। ये सेंटर का सीधा फंदा है, इसे सीधा ही बुन लेंगे। धागा आगे करेंगे, फिर से उल्टा फंदा आगे लेकर आएंगे। ये देखिए, उल्टा फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, ये सीधा फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर उल्टा फंदा, धागा पीछे, फिर ये उल्टा फंदा है, यहाँ पर सीधा फंदा लाएंगे। ये सीधा, धागा आगे, ये उल्टा, फिर धागा पीछे, ये सीधा फंदा सीधा ही बुन लेंगे, धागा आगे करेंगे और इनको ट्विस्ट करेंगे, यहाँ पर उल्टा फंदा आगे लेकर आएंगे, धागा पीछे, ये सीधा, एक उल्टा, फिर से सीधा फंदा आगे लेकर आएंगे ट्विस्ट करके, धागा आगे, एक उल्टा, सेंटर वाला सीधा है, इसे सीधा ही बुनेंगे, फिर से यहाँ पर उल्टा फंदा ट्विस्ट करके आगे लेकर आएंगे, धागा पीछे, सीधा, उल्टा है, इसे उल्टा बुनेंगे, ट्विस्ट करेंगे, उल्टा फंदा सीधा, फिर से देखिए उल्टा, सीधा और उल्टा। ये हमारी थर्टीन रो कंप्लीट हो गई है। फोर्टीन रो है इसकी रॉन्ग साइड। इसमें भी आपने वैसे ही करना है, एक उल्टा और एक सीधा फंदा बुनना है। ऐसे ही आप इसकी फिफ्टीन और सिक्सटीन रो भी एक सीधा और एक उल्टा फंदा बुनते हुए कंप्लीट कर लें। ये देखिए फ्रेंड, ये बनकर अब कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसकी ये फिफ्थ रो से ऊपर स्टार्ट करेंगे और इसकी सिक्सटीन रो तक बार-बार ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे। ये टोटल ट्वेल्व रो का डिज़ाइन है। ऐसे ही इसे बार-बार रिपीट करना है और ये बनकर कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए। तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा वो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए फ्रेंड। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like, share एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend.